दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें।
नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे Onlyayurveda डॉट कॉम के आज के इस यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, आज एक नया टॉपिक आपके सामने पेश है और दोस्तों ये डिस्कशन शुरू करने से पहले आपसे एक बार आग्रह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से आपको नए अपडेट्स का पता लगता रहता है। और दोस्तों अगर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो आपके जो मित्रगण हैं वो भी इन वीडियोस का लाभ ले सकेंगे। तो दोस्तों आपसे आग्रह है कि आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लें। और दोस्तों आज का टॉपिक बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज हम जानेंगे बाजरे की रोटी खाने के कुछ फ़ायदे जो कि Ayurveda में हमें बताए गए हैं। और बाजरे की रोटी आप जानते होंगे हमारे देश में काफ़ी खाई जाती है और इसको काफ़ी पुराने समय से, आजकल तो हम काफ़ी हद तक इसको कम कर चुके हैं, लेकिन पुराने समय में काफ़ी खाया जाता था। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं Ayurveda ने हमें इसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन दी है, इसके क्या लाभ हैं। ये एनर्जी के लिए काफ़ी उपयोगी होती है। बाजरा खाने से एनर्जी मिलती है और ऊर्जा का अच्छा स्रोत है। इसके अलावा अगर आप वजन घटाना चाहते हैं तो भी बाजरा खाने में आपको फ़ायदा होगा। और दरअसल बाजरा खाने के बाद काफ़ी देर तक भूख नहीं लगती है, जिससे वजन कंट्रोल करने में हेल्प मिलती है। और हार्ट के हेल्दी रखने के लिए काफ़ी उपयोगी है। बाजरा कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करने में हेल्प करता है, जिससे दिल से जुड़ी बीमारियों के होने का खतरा कम हो जाता है। और इसके अलावा ये मैग्नीशियम और पोटैशियम का भी अच्छा स्रोत है, जो ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने में हेल्पफुल होता है। और बाजरे की रोटी पाचन क्रिया को भी दुरुस्त रखती है और diabetes से बचाव होता है। और दोस्तों bajre ki roti के कुछ औषधीय गुण भी हैं। बाजरे का किसी भी रूप में सेवन करें आपको हड्डियों के rog नहीं होने चाहिए। और बाजरे की रोटी खाने वालों को हड्डियों में कैल्शियम की कमी पैदा होने वाले rog, ऑस्टियोपोरोसिस और खून की कमी यानी एनीमिया नहीं होना चाहिए। और बाजरे में भरपूर कैल्शियम होता है जो हड्डियों के लिए रामबाण औषधि है। आयरन भी बाजरे में इतना अधिक होता है, खून की कमी वाले rog नहीं होते हैं। गर्भवती महिलाओं को कैल्शियम और आयरन की जगह बाजरे की रोटी और खिचड़ी दी जाए तो ये बच्चे को जन्म से लेकर पाँच साल की उम्र तक कैल्शियम और आयरन की कमी वाले rog नहीं होते हैं और ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो दोस्तों आपने देखा किस तरह से बाजरा काफ़ी हेल्पफुल है हमारे कई रोगों में। तो आप भी इस इन्फॉर्मेशन का लाभ ज़रूर लें और बाजरे की रोटी का सेवन ज़रूर शुरू करें। और दोस्तों इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन हमारी वेबसाइट onlyayurveda डॉट कॉम पर अवेलेबल है। आप वहाँ जाकर के डिटेल में इस इन्फॉर्मेशन को स्टडी कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है और आप ये ज़रूर करें और आपके कोई मित्रगण है उनके साथ इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर करें ताकि और लोग भी इसका लाभ ले सकें। अगर कोई अपने फीडबैक या कमेंट्स आई देना चाहते हैं तो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर कर सकते हैं।